कि बताया कुछ लोग ये कहते हैं कि इस देश में आजादी ऐसे ही आगई लेकिन मेरा अपना खुद का मानना नहीं है अरे इस देश में आजादी लाने के लिए कितने वीरोने फासी के फंदिय को छुमा कितने वीरोने सीने पे गोली खाई किसी औरत का सुहाग नहीं रहा किसी माँ का बेटा नहीं रहा किसी बेहन का भाई नहीं रहा साथ लाग बत्तिस हजार लोगों ने अपनी कुर्बानी दी जब जाके देश में आजादी आई इतने तो लिखीत रूप में हैं ऐसे कितने नोजवान हैं जिन्होंने देश के लिए सहदद दी और उनका कही नामों निशान भी नहीं है। आईए सुनते हैं इस रागनी के मादम से क्या लिखा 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 है। हेरा कितने वीरा चले गर सजिनों मेरी भारत मां पे मर के आज्याती की लिखी कहाणी लब लहूं में भारे के अज्याती की लिखी कहाणी लब लहूं में भारे के लब लहूं में भारे के हेरा महराना परताप सिवाची बन में धक के खाए रखाए वीर हकी कते जमे धर्म पे तनक टहल ना पाए तनक टहल ना पाए हर जलिया बने आपाद के अंदर कितने वीर खपाए जोरावर और फते सिंग दीवारों में चिनवाए घर उधम सिंगने जाके गोडी पारी उस टायर के आजाद के लिके कहाने कलम लहो बैवारे के कलम लहो बैवारे के मेरे देश की भरती मेरे देश की भरती सोना उगले उगले हीडे बोती मेरे देश की भरती मेरे देश की भरती कि भरती हुआ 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 मेरे देश कुए कि दूसरी कड़ी में बताया कि वो राजगुरु सुपदे भगत सिंग उनका एक ही मकसद एक ही इरादा था कि चाहे जान चली जाए लेकिन अपनी भारत मता को अजाद करा कर रहे और यह कहो हसंते कि आजादी की कभी रहाद ही होने देंगे सुभरुवा नहीं मेंगी में अरे जब तक्षि एक भी पूंदक करम लहू कि भी अत्मा की आचल को नीलाम नहीं होने देंगे नीलाम नहीं होने देंगे दूसरी कड़ी के मादम से कभी नेखे बड़ाया हेर पीठ से बांद लिया लड़करे पीठ से बांद लिया लड़करे जब लड़ी लक्षुमी बाई और पाई चंदर शेखर ने देश के अंदर भारी धो मचाई भारी धो मचाई हेर बगत सिफ ने हस्ते हस्ते गल में फासी खाई भोरे थे बलिदान देश पे माद पिता और भाई पेर फेर हिंद में चाल पड़े रे कफण बांद लिया सरिके आजादी किली की कहाने तलम लहू में बरके तलम लहू में बरके हेर आजादी की कि अच्छा अच्छा वे शाच्छा और भाई तलम लहू में लहू एर उड़े खाई आजा बड़े लेग्या पेर काई हेर लाल नाजी ने खेली सजना लाल खूने की होली मेंदा जी ने हरा दिये अंगरेज बना के तोली अंगरेज बना के तोली धर इंकलाब का नाम ले लिया मार रहे थे बोली धरा बोली राजगुरु सुखदेव ने आखे देश की निंदरा खोली धरा थासी पे गए ने तकमीर रे ज्यान लगा लिया हरके आज़ा दी किन की कहाणी कलम लहू मैं भरके कलम लहू मैं भरके बार बार देज़ड़ु मैं भरके आखे देज़ड़ु मैं भरके आखे देज़ड़ु वताया कि कुछ साल पहले की घटना पुल्वामा में हमला हुआ और हमारे चवाली सेनिक अपनी सहादत दे कर गए जब उनके पार्थिक सरीर उनके गाउं में पहुँचे तो आपने देखा होगा उनके कीमत लगाई गई थी किया हुआ नोजवान मर गया हमने इतने दे दिये हमने इतने पैसे दे दिये जब इतनी बात एक फोजी की मा ने सुनी तो नो कैने लगी अरे नोजवानों की कीमत लगाने वालो मुझसे तो पूछो कि मेरे बेटे की क्या कीमत थी तुम्हारे लिए तो एक आदमी मरा है लेकिन मुझसे पुछो हमारा तो सारा सुख ही लुट गया एक फोजी की माँ जवाब देती हो और कहती है कि सुख भरपूर गया मांग का सिंदूर गया कि सुख भरपूर गया मांग का सिंदूर गया कि सुक भर पूर गया मांग का सिंदूर गया बाप की दवाई गई भाई की पढ़ाई गई चोटी चोटी बेटियों की चोटिया चली गई अरे ऐसा विस्फोट हुआ उस पुलवामा के अंदर इस जिसम का पता ही नहीं सारे जिसम की पूटिया चली गई अरे नोजवानों की कीमत लगाने वालो आपके लिए तो एक आदमी मरा है सहाब लेकिन मेरे घर की तो सब रोटिया चली गई अगर एक बेटी का दर्द पूछना है तो उसकी मां से पूछ के देखो जिसने अपना बेटा खोया हो एक बेटी का दर्द पूछना है तो उसके बाप से पूछ के देखो जिसने ये सोचा था कि मेरा बेटा मुझे कंधा देगा लेकिन जिस बाप को अपने बेटी को कंधा देना पड़ा उस बाप के दिल से पूछ के देखो उसके दिल पे क्या गुजरी होगी अंतिम कली में क्या बताया कभी ने हर याने से पक्च याने खाए याने से पक्च याने खाए सिरी अपने पेकोडे कुछ ले थे मासुम विरोने अंगरे जोके खोडे घर जबर फोज थी अंगरे जोकी हिंदुस्तानी थोडे गौंधी जीने बिन हतियारों मा के बतन तोडे घर रती चंद से तालिस अंदरा रती चंद से अंदरा पोरे भागे डरके अजादी कि लिखी कहाने पलम लहू में बरके अजादी कि लिखी कहाने पलम लहू में बरके अजादी कि लिखी कहाने पलम लहू में बरके कि लिखी कहाने पलम लहू में बरके